कल राहुल गांधी का जन्मदिन था। इंडिया महागठबंधन के तमाम बड़े बड़े नेता जो है राहुल गांधी को बधाई दे रहे थे। इस बीच tejashwi yadav ने भी उनको बधाई दिया और फिर उस बधाई का जवाब राहुल गांधी ने ऐसे दिया कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को मिर्ची लग जाएगी। अब हम ये बात क्यों कह रहे हैं और कैसे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को मिर्ची लग जाएगी, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए हम बताते हैं कि राहुल गांधी के जन्मदिन पर tejashwi yadav ने जो उनको शुभकामनाएं दिया, उन शुभकामनाओं का धन्यवाद ज्ञापित करते समय राहुल गांधी ने ऐसा क्या कह दिया जिससे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को मिर्ची लग जाएगी। राहुल गांधी ने tejashwi yadav के उस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा कि आपकी शुभकामनाओं के लिए धन्यवाद भाई tejashwi yadav। और उसके बाद आगे जो शब्द लिखते हैं राहुल गांधी, वो भारतीय जनता पार्टी को टारगेट करके शायद उन्होंने लिखा होगा। वो लिखते हैं कि अगला लंच कतला या रोहू। मतलब राहुल गांधी tejashwi yadav से ये पूछ रहे थे कि जब राहुल गांधी अगली बार आएंगे बिहार तो tejashwi yadav उनको अगला लंच कौन सा करवाएंगे, कतला मछली खिलाएंगे या रोहू मछली। अब tejashwi yadav ने इस ट्वीट का रिप्लाई भी दिया। tejashwi yadav लिखते हैं कि निश्चित भाई, फिर लिखते हैं कि कतला फ्राइड खिलाया जाएगा और रोहू झोर वाला, ग्रेवी वाला। उसके बाद ये सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा ये ट्वीट दोनों का, और उसके बाद लोग ये कयास लगाने लगे कि राहुल गांधी कहीं ना कहीं इस ट्वीट से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को टारगेट कर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी के उन नेताओं को टारगेट करने का काम कर रहे थे जो लोकसभा चुनाव के दौरान tejashwi yadav का हेलीकॉप्टर में मछली खाने को मुद्दा बनाए थे। आपको वो समय याद होगा जब tejashwi yadav मुकेश सहनी के साथ बैठ करके हेलीकॉप्टर से मछली खा रहे थे और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने इसको नेशनल लेवल का मुद्दा बना दिया था। भारतीय जनता पार्टी ने यह आरोप लगाया था कि नवरात्रा में कोई मछली कैसे खा सकता है। tejashwi yadav और राहुल गांधी जो है शायद इसी बात का बदला भारतीय जनता पार्टी से अब ले रहे हैं। आपको वो समय भी याद होगा, सावन के समय मटन पार्टी जो है लालू प्रसाद यादव के आवास पर किया गया था। लालू प्रसाद यादव ने अपने हाथों से मटन बनाया था और फिर चूंकि सावन में मटन बना था, उस मामले को भी भारतीय जनता पार्टी ने खूब खींचा था, खूब लमड़ाया था और राहुल गांधी और राजद को लपेट दिया था। और शायद राहुल गांधी इसी बात का बदला जो है इस ट्वीट के माध्यम से ले रहे हैं। राहुल गांधी राजनीतिक रूप से काफी अब सक्रिय हैं और सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं। ये सोशल मीडिया पर राहुल गांधी की एक्टिव रहने का प्रमाण आप देख लीजिए कि कैसे वो लोकसभा चुनाव खत्म हो जाने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को टारगेट करना नहीं छोड़ रहे हैं। राहुल गांधी इस ट्वीट के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के उन सभी नेताओं को लपेट रहे हैं जिन्होंने लोकसभा चुनाव के समय मछली को मुद्दा बनाया था और सावन के समय मटन खाने को मुद्दा बनाया था। भारतीय जनता पार्टी के किसी भी नेता ने फिलहाल इस पर कोई टिप्पा, टीका टिप्पणी नहीं की है, किसी का कोई रिएक्शन नहीं आया है। लेकिन आप समझ लीजिए कि राहुल गांधी धीरे धीरे कैसे राजनीतिक रूप से परिपक्व हो रहे हैं और कैसे लोगों को हर मामले में लपेटना सीख रहे हैं। बाकी अब तक जो है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पास ये गुण बहुत पाया जाता था कि वो किसी भी समय राहुल गांधी को, कांग्रेस को, राजद के कार्यकर्ताओं को लपेट लेते थे। लेकिन अब राहुल गांधी ने जो ये नया सिलसिला शुरू किया है, जिस तरीके से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोला है और लोगों को मजा आ रहा है इस चीज को देख करके, उस तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि राहुल गांधी धीरे-धीरे राजनीतिक रूप से काफी परिपक्व हो रहे हैं। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं? राहुल गांधी और tejashwi yadav की ये जो ट्वीट करके भारतीय जनता पार्टी को लपेटने का प्रयास है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? आपकी क्या राय है? कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।